दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है मनोज और आप लोग देख रहे हैं आपका अपना YouTube चैनल StudyPoint. तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं भाई आप लोग अच्छे ही होंगे। और आज की वीडियो होने वाली है धमाकेदार, क्योंकि आज की वीडियो में संस्कृत का गैस पेपर आ चुका है CTET 2020 के लिए। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है, अगर आप लोगों को संस्कृत में प्रॉब्लम होती है और संस्कृत बिल्कुल भी नहीं आती है तो ऐसे व्यक्ति, ऐसे स्टूडेंट्स वीडियो को लास्ट तक देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल ही सिंपल वे में आपको समझाने वाला हूं कैसे आप लोगों को एग्जाम में आंसर लगाना है। और साथ ही साथ आप सभी को पता है कि 30 प्रश्न यहाँ पर होने वाले हैं टोटल, और इनमें से मैं एक प्रश्न आप लोगों को दूंगा जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट सेक्शन में देना होता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करता हूं मैं आपकी वीडियो, और आप सबसे पहले वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दो। और सबसे पहले देखिएगा आपकी स्क्रीन पर आ चुका है कि अधोलिखितम गद्यांशम पठित्वा प्रश्नानाम, यानी कि आपको गद्यांश को पढ़ना है, उससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि इकसठ से उनहत्तर तक आठ प्रश्न आपके यहाँ से पूछे जाएंगे। मैं आपको बिल्कुल सिंपल सी ट्रिक बता देता हूँ इसकी, कुछ ट्रिक वाली बात नहीं है, वैसे बिल्कुल सिंपल वे है आपका कि अगर आप लोगों को संस्कृत अच्छे से आती है और आप लोग निकाल सकते हैं इसका उत्तर, आंसर आप लोग छांट सकते हैं, तो आप लोग करना क्या है, आपको अच्छे से पैराग्राफ पढ़ लेना है, ठीक है। जिनको संस्कृत आती है उनके लिए मैंने बोला, लेकिन जिनको संस्कृत नहीं आती उनको पैराग्राफ को बिल्कुल छोड़ देना, यानी कि इस पर दिमाग मत लगाओ आप लोग बिल्कुल भी ज़्यादा, ठीक है। दिमाग कब लगाएंगे मैं भी बता देता हूँ कब लगाएंगे दिमाग। इसको सारा छोड़ दिया आप लोगों ने। अब हम लोग डायरेक्टली क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन में बोला गया है कि ग्रामे ब्राह्मण पुत्राः कथम वसन्ति स्मः, यानी कि ग्राम में जो ब्राह्मण के पुत्र थे वो कैसे रहते थे। दोस्तों अब आपको बताना है कैसे रहते थे वो। देखो हीन भावेन, सबसे पहले आपको करना क्या है, पैराग्राफ में ये देख लेना है कि ग्रामीण ब्राह्मण पुत्राः वसंती, तो अगर आप लोगों को ये मिल गया तो उत्तर, उत्तर भी आप लोगों को मिल जाएगा। चलिए मैं पैराग्राफ दिखा देता हूँ, ठीक है। तो पहली लाइन में आप लोग देख सकते हैं, एकस्मिन ग्रामे चत्वारः ब्राह्मण पुत्रः परस्पर मित्र भावेन वसंती। तो उत्तर क्या मिल गया यहाँ पर दोस्तों, पहले प्रश्न का उत्तर पहली लाइन में मिल चुका है आपको, मित्र भावेन, यानी कि मित्रता पूर्वक गांव में जो है ना मित्र रहते थे, ठीक है। तो आंसर मैं आप लोगों को बता देता हूँ इसमें, देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका मित्र भावेन, बी ऑप्शन हो गया आपका, एक नंबर आपका पक्का हो गया, यहाँ से कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखो दूसरा क्वेश्चन आपका बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ये भी आपको पैराग्राफ में मिलेगा, ठीक है। ये दूसरा क्वेश्चन है, शास्त्र विमुखस्य मित्रस्य किम नाम है, तो आपको ये बताना है, ठीक। कहने का औचित्य ये होगा, पहले मैं आपको करना क्या है, ये वाला वर्ड आप लोग देख लीजिएगा, शास्त्र विमुखस्य मित्रस्य किम नाम, तो ये वाला हम लोग को देख लेना है। चलिए पैराग्राफ पर चलते हैं हम लोग।
तो साथियों जैसे कि आपको पहली लाइन में मिला था पहला उत्तर, आपको ये मिला था पहला उत्तर, ठीक है। इसके बाद आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हैं तेषु त्रय शिक्षिताः पंडिताः च आसन परस्परम चतुर्थ सुबुद्धि। तो सो ये आपका देखो एक लिख चुका है, क्या लिख रहा है आपका, सुबुद्धि। मैं थोड़ा जूम कम कम कर देता हूँ। सुबुद्धि नामक तेषा मित्रम बुद्धि मायनम किम शास्त्र विमुख है, यानी कि सुबुद्धि नामक, सुबुद्धि नामक यानी कि आंसर आप लोगों को मिल गया यहाँ पर सुबुद्धि, ठीक है, सुबुद्धि आंसर मिल गया आप। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो होगा सुबुद्धि। इसका कहने का मतलब ये होगा दोस्तों कि वो तीन तो ब्राह्मण रहते थे, लेकिन उनका जो ब्राह्मण का एक और मित्र था उसका नाम था सुबुद्धि, ठीक है, सुबुद्धि नाम था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया साथियों कि मार्गे गच्छन्तः ते किम अपश्यन, ठीक है, मार्गे गच्छन्तः ते किम अपश्यन। चलिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपका, ये भी आप लोगों को वैसे ही ढूंढ लेना है, एक वर्ड आप लोगों को ढूंढ लेना है। चलिएगा मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ वहाँ पे। तो साथियों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं सहसा एवं वनस्य मार्गे गच्छन्त, देखो मार्ग यहाँ पर आ गया आपका, मार्गे गच्छन्त है ते कानिश्चित अस्थिनी, ठीक है, अस्थिनी। तो आप लोगों को यहाँ पर आंसर मिल गया आपका फटाक से। तो ये रहेगा आपका आंसर साथियों अस्थिनी, यानी कि तीसरा वाला ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। ऐसे आप लोग आंसर निकाल सकते हैं भाई पैराग्राफ में से, बिना घबराए बिना डरे। अगला क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा, इसमें बोला गया है विचार्य इति पदस्य अर्थ है भवती, ठीक है, विचार्य इति पदस्य अर्थ है विभक्ति, सॉरी भवती, ये आप लोगों से पूछा है, यानी कि जो आपका विचार्य है, ठीक है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है आपका, अगर मैं आप लोगों को बता दूं, ठीक है, जो विचार्य है एक कैसा पद है, इसका जो आंसर है डायरेक्टली होगा विचारम कृत्वा, ठीक है। ये दोस्तों इसमें जो लगा हुआ है लेप प्रत्यय लगा हुआ है, कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है, लेप प्रत्यय लगा हुआ है, यानी कि इसका जो होता है करके अर्थ में लगता है, ठीक है। चलिए इसका जो आंसर होगा आपका पहला ऑप्शन होगा, ये पैराग्राफ से संबंधित नहीं है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं, हम नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है सुबुद्धि ही कुत्र आरोहत, ठीक, सुबुद्धि ही कुत्र आरोहत, तो ये भी आपका बेहतरीन क्वेश्चन रहेगा, शानदार क्वेश्चन है, ठीक। देखिएगा जो ब्राह्मण का पुत्र था, पहले मैं आप लोगों को इसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ आंसर क्या होगा। वैसे तो हम लोग देखिए डायरेक्टली इसका आंसर जो है ना पैराग्राफ में ढूंढ लेना है। जो सुबुद्धि है ये अगर आपको पैराग्राफ में मिल गया तो वहीं आपको आंसर मिल जाएगा। चलिए ढूंढ लेते हैं भाई हम लोग। जैसे ही आप लोग यहाँ पर जाएंगे देखिए सुबुद्धि नामक है तेषा मित्रम बुद्धिमान है, लेकिन किंतु शास्त्र विमुख है, लेकिन वो शास्त्र विमुख भी था, ठीक है। तो ये भी दोस्तों आप लोगों का आंसर मिल जाता है वहां पर। तो दोस्तों दो, दो जगह यहाँ आपका सुबुद्धि लिखा हुआ था, जो मैं पहले दिखाया था वो तो आंसर हो चुका था अपना। अब दोस्तों सुबुद्धि अवदत्त क्षणम प्रतिक्षव है, दोस्तों ये आप लोग पढ़ सकते हैं फटाक से, यानी कि वृक्ष की बात यहाँ पर की गई है। यानी कि जब वो तीनों ब्राह्मण जो है ना क्या करते थे साथियों, तीनों ब्राह्मण जो है मृत सिंह को जीवित कर रहे थे, तो दोस्तों वो कहाँ चढ़ गया था? पेड़ पर चढ़ गया था। ठीक है, चलिए आगे हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया था आपका, चलेगा, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है जो गद्यांश से संबंधित है आपका, कि गद्यांशेष मीनिंग आरूहा पदस्य विपरीतार्थक, यानी कि ये जो शब्द लिखा हुआ है आरूहा, तो इसका विपरीत यानी कि विलोम शब्द आप लोगों को बताना है। पहले सबसे पहले आप लोगों को दिमाग में होना चाहिए कि इसका अर्थ होता क्या है। मैं आपको बता दूं, इसका अर्थ जो होता है साथियों, चढ़कर होता है, चढ़कर, चढ़कर, ठीक है। इसका जो उल्टा होगा उतरकर होगा, तो हमारा जो आंसर हो जाएगा डायरेक्टली आंसर हो जाएगा डी नंबर, अवर्तीय है, ठीक है, अवतीर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 68 नंबर 68 में बोला है ते कम देशम प्रति चलितुम उत्सुकः अभवन। चलिएगा दोस्तों, ये कहने का मतलब है कि वो जो है ना कौन से देश को गए थे, मतलब आप लोगों को मिल जाएगा पैराग्राफ में, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है आपको। चलिए डायरेक्टली देख लेते हैं हम लोग। देखिए आपको सिंपल सा मिल गया, यहाँ पर आराम से मिल जाएगा, कोई जल्दबाजी नहीं है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं धनुर्पार्जनम कुर्म एव विचार्यते, विचार्यते पूर्व देशम, तो यहाँ पर आंसर मिल गया आपको, पूर्व देश की तरफ जाते हैं वो, ठीक है। तो ये आंसर आप लोगों को मिल चुका है। आंसर हो जाएगा साथियों पहला वाला पूर्व देशम, ठीक है। ये बिल्कुल सिंपल प्रश्न है और दोस्तों ऐसा ही प्रश्न आप लोग इसको ढूंढ लीजिएगा जल्दी से, जहां पर आपको चर्म, मांस और रुधिर मिल जाए वहीं पर आंसर मिल जाएगा आपको। चलिए ढूंढ लेते हैं हम लोग फटाक से आंसर, मतलब आपका जो ऑप्शन में है द्वितीयन होगा, तृतीयन होगा, चतुर्थेन होगा और प्रथमेन होगा। तो चलिएगा हम लोग चर्म, मांस, रुधिर ढूंढ लेते हैं कहाँ पर मिलता है। तो यहाँ पर आपका आंसर मिल चुका है, देखिएगा तत्पश्चात द्वितीयन चर्म मांस रुधिरम, यानी कि द्वितीयन दूसरे की हम लोगों ने बात करी, दूसरा जो ब्राह्मण था द्वितीयन, तो ये आंसर आप लोगों को मिल चुका है कि नहीं मिल चुका है द्वितीयन, फटाक से लाइक कर। तो साथियों आप लोगों का आंसर मिल चुका है द्वितीयन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम लोग, अपश्यन इति पदे धातु अस्ति, ठीक है, अपश्यन इति पदे धातु अस्ति, बेहतरीन क्वेश्चन रहेगा ये वाला भी। आंसर मैं आप लोगों को बता देता हूं दोस्तों, जो अपक्षय है इसका मूल धातु क्या होगा, वो दृश्य होगा। ये पैराग्राफ से संबंधित नहीं है, ये आपका जो होगा अपश्यन जो होगा दृश्य धातु का लट लगार का रूप होगा। तो आंसर रहेगा पहला वाला ऑप्शन, ठीक है। तो साथियों ये था आपका देखिए गद्यांश, गद्यांश में से आपके 8 नंबर बन चुके हैं। अब देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पद्यांश। पद्यांश देखिए कैसा होगा कि विद्या ददाति विनयम विद्या ददाति वित्तम विद्या ददा, सदा जननाम विलम करोति चित्तम विद्या तनोति कीर्तियम विद्या तनोति माननम। तो इसको पढ़ने से कोई फायदा नहीं है, हम लोगों को पढ़ना नहीं है। क्यों? क्योंकि हम लोगों को आंसर ढूंढना फटाक से, ठीक। पहला क्वेश्चन पहली लाइन में मिलेगा, ध्यान रखना, पहला क्वेश्चन शुरू में मिलता है लगभग। पहला क्वेश्चन क्या होगा, पद्यांश कस्या महत्वम कथित अस्ति। तो ये तो बिल्कुल सिंपल प्रश्न है, यानी कि पद्यांश में किसके महत्व को बताया गया, तो विद्याया। सिंपल क्वेश्चन है, आप लोगों को देखने की आवश्यकता भी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा विद्या जननाम किम विमलम करोति, ठीक है, ये आप लोगों को देख लेना है कि विद्या जननाम किम विमलम करोति। तो पहली लाइन में हम लोग देखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि सदा विद्या सदा जननाम विमलम करोति चित्तम। तो चित्तम आप लोगों का आंसर हो गया फटाक से। साथियों क्या आंसर हो जाएगा, डी नंबर होगा चित्तम। तो दो नंबर यहाँ से हो गया, यानी कि अभी आप तक के, अब आप लोगों के दस नंबर बन चुके हैं, आठ उसमें से और आ, आ, दो नंबर आपके अभी जो है ना इस श्लोक से बन चुके हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा, बंधु भी का न विभाज्य। ठीक, क्षेत्रम, धनम, विद्या और भवनम। 72 नंबर। तो सिंपल सा प्रश्न है दोस्तों, आ, यहाँ पर हम लोग इसका आ, मैं दिखा देता हूँ, वैसे सिंपल आंसर है, वैसे आपको देखने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि किसको नहीं बांटा जा सकता। हम लोग दोस्तों विद्या को जो है ना, मतलब चोर चोरी नहीं कर सकता, ये बिल्कुल सिंपल सा है, आप लोगों ने कई बार पढ़ा भी होगा। ठीक है, राजा इसको हरण नहीं कर सकता, चोर चुरा नहीं सकता इसको, भाइयों द्वारा बांटी नहीं जा सकती। किसको भैया, विद्या को। ठीक है, अदूरम दूरम करोति इति भावस्य कृते क्या प्रयोग है। ठीक, 73 नंबर पद्यांश में जो है ना पढ़ लेते हैं हम लोग, अदूरम दूरम करोति इति भावस्य कृतः क्या प्रयोग है। पद्यांश पढ़ लेते हैं हम लोग। चलिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि विद्या सदा जननाम विमला करोति चित्तम, विद्या तनोति कीर्तम, विद्या तनोति माननम, विद्या नरम समाजे कुरुते सदा प्रधानम, विद्या निहित निहंति दोषम, विद्या निहंति भारम। चलिए, तो आप लोगों को आंसर मिला कि नहीं मिला? अगर आप लोगों ने ध्यान से पढ़ा हो तो मिल गया होगा आंसर। ठीक है साथियों, इसका जो आंसर था दूरम अदूरम दूरम करोति इति भावस्य कृते क्या प्रयोग है, तो साथियों डायरेक्टली आंसर आप लोग लगाइएगा डी, डी वाला नमनम भवनम। ठीक है, भवनम is the right answer साथियों, क्योंकि पद्यांश में जो है वहां पर बताया गया था कि दूरी करोति विद्या शकलम मनोविकारम। ठीक है, तो डी नंबर होगा आपका भवनम। फटाक से आंसर लगा दिया आप लोगों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करेंगे, कीर्तिम कीर्तिम इति पदस्य विपरीतार्थक नास्ति, यानी कि कीर्तिम का जो विपरीत है यानी कि उल्टा है वो आप लोगों को यहाँ पर बताना है फटाक से, यानी कि इसका विलोम आपको बताना है। तो आंसर हो जाएगा साथियों क्या होगा, जी हाँ यश होगा इसका answer, B number answer. Next question की बात करेंगे, विद्या बलम कुत्र कुत्र प्रधानम भवति, विद्या बलम कुत्र कुत्र प्रधानम भवति, इसका आंसर ढूंढिए फटाक से, बहुत कम समय आप लोगों को दिया जा रहा है, फटाक से आंसर दीजिएगा। पैराग्राफ दिखाऊं? जी पैराग्राफ पर ले चलता हूं मैं आपको फटाक से। साथियों ये वाले पंक्ति पढ़िएगा, विद्या गुणम प्रधानम विद्याधनम प्रधानम देशे तथा विदेशे विद्याबलम प्रधानम, ये वाली जो पंक्तियां ना, यहाँ से आंसर मिल गया आपका। ठीक है, यानी कि विद्या जो है बल देश और विदेश दोनों तरह यानी कि दोनों स्थान पर प्रधान होता है। इसलिए दोस्तों आप लोग कह सकते हैं या कहा गया है कि भैया विद्यावान व्यक्ति सर्वत्र पूजे जाते हैं, यानी कि जो जिसमें विद्या होती है ना उन व्यक्तियों को सर्वत्र यानी कि हमेशा वो पूजे जाते हैं। तो 75 का जो दोस्तों आंसर रहेगा आपका देशे तथा विदेशे।
ठीक, क्लियर है, शाबाश, I hope clear ही होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करेंगे साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है भाषाया पठन समय चेत छात्रः अशुद्धम उच्चारणम करोति तदा कारणीय है। ये आपका क्वेश्चन है। चलिए देख लीजिए आप लोग कैसे आंसर दोगे इसका। 76 नंबर जी, यानी कि दोस्तों जो भाषा है, भाषा के पढ़ते समय, ठीक है, और दोस्तों यदि आप लोगों के जो छात्र हैं अशुद्ध उच्चारण कर रहा है तो ऐसे में आप लोगों को शुद्ध उच्चारण करवाने के लिए क्या करना चाहिए, ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है। तो डायरेक्टली आप लोग आंसर लगाएंगे, शुद्ध उच्चारण है वारंवारम अभ्यास कारणीय है, यानी कि छात्र से जो है ना शुद्ध वा-, आ, शुद्ध को, शुद्ध उच्चारण का जो है ना बार बार अभ्यास आप लोग कराओगे। ठीक है, तीसरा ऑप्शन क्लियर है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, बालक के उच्चारण दोष का कारण नहीं है, नहीं है, यानी कि एक क्वेश्चन आपका सिंपल आ गया है इसमें, कोई बात नहीं है। मैं आपको बता देता हूं, देखो बोली की भिन्नता ये तो आपका गलत हो जाएगा, शारीरिक विकृति ये भी गलत हो जाएगा, ध्वनियों एवं सामा उच्चारण स्थानों का सम्यक ज्ञान, यानी कि तीसरा ऑप्शन ही सही आंसर होगा। क्लियर, चलिए फास्टली कर लेते हैं हम लोग वीडियो। आप अगला क्वेश्चन आपका बोला गया है कि पाठस्य संवेग परिसर्पणम नाम है। ठीक, अब दो ऑप्शन तो मैंने आपको दिखा दिया अठहत्तर के, सेवेंटी एट के, चलिएगा, यानी कि जो पाठ का संवेग, अ, परिपर्षण होता है, यानी कि परिसर्पण का नाम होता है, वो आपको बताना है। चलिए मैं आपको दो ऑप्शन दिखा चुका हूं, इसमें तो आपका आंसर नहीं होगा, तीसरा ऑप्शन दिखा देता हूं। चलिए, वैसे आंसर आपका तीसरा वाला ही सही है, मैंने आप लोगों को आंसर बता दिया है। यानी कि मैं कह सकता हूं इसको कि भैया पाठ में जो भी सूचनाएं होती हैं, यानी कि पाठ से असंबंध, यानी कि असंबंध सूचनाएं, सूचना, अ, तजन्यम, ठीक, यानी कि जो पाठ में जो भी सूचनाएं उससे असंबंध होती हैं या पाठ से संबंध नहीं रखती, उसका हम लोगों को क्या कर देना चाहिए, परित्याग कर देना चाहिए। इसलिए आपका तीसरा नंबर सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, विशिष्ट आवश्यकता कक्षा इति संबंधा, अ, भवति, जो विशिष्ट आवश्यकता वाली कक्षा की हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है दोस्तों, विशिष्ट आवश्यकता कक्षा विभिन्न योग्यता, ठीक है, तो डायरेक्टली आप लोग देखिएगा, विभिन्न योग्यता युक्त छात्र कक्षा, ठीक, जैसे कि आप लोग हिंदी में पढ़ते हैं कि भाई सब बच्चे को हम लोग जो है ना समावेशी शिक्षा के अंतर्गत रखेंगे, सेम उसी प्रकार से प्रश्न पूछा गया है कि किसी भी कक्षा में छात्रों की योग्यता भिन्न भिन्न होती है, वो तो आप लोग देख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि सब लोग एक जैसे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हम लोग करेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका गृह कार्यस्य मुख्योद्देश्य अस्ति, यानी कि जो गृह कार्य का मुख्य उद्देश्य है वो आपका क्या होगा। जी ऑप्शन देखो फटाक से, ऐसे आप लोगों को आंसर लगाना है। देखो छात्रागृह नवीन पाठनाम पठे, देखो छात्र को नवीन पाठ तो पढ़ाना ही नहीं है भाई, घर का काम दे रहे हो, होमवर्क दे रहे हो, तो पहले का क्या मतलब होगा इसका, ठीक है। अभिभावक का नहीं, नहीं अभिभावक को जानने के लिए भी नहीं।
पठित पाठानाम अधिकृत्य अभ्यास, बिल्कुल सही बात है, जो आप लोगों ने पाठ पढ़ाया है उसका अभ्यास कराने के लिए आप लोग जो है ना घर का काम बच्चे को देते हो, ठीक है। ऐसे आप लोग लगा सकते हैं, आपको संस्कृत बिल्कुल भी ना आए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फटाक से आंसर दे दीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन रहेगा अवबोधनात्मक परीक्षणम इत्यर्थम किम सर्वाधिक, सर्वाधिकम महत्वपूर्णम। ठीक, चलिए यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बोला गया है, आप लोगों को कुछ समझ में आया? अवबोधन संबंधित क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए मैं आपको पहले आंसर बता देता हूँ, तब इस क्वेश्चन को समझा देता हूँ। साथियों इक्यासी का जो आंसर रहेगा वो होगा संदर्भ, संदर्भस्य ज्ञानम, यानी कि किसी भी पाठ के संदर्भ के बिना आप लोग उस पाठ को जानना के लिए, यानी कि जो छात्र हैं, जो आपके विद्यार्थी हैं, उनको कठिनाई का सामना करना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों आपको जो पाठ का संदर्भ है, ठीक है, पाठ का जो संदर्भ है उसका ज्ञान होना अनिवार्य है। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, डिस्ग्राफिया वर्तते। चलिए डिस्ग्राफिया रोग जो है ये तो कई बार पूछा जाता है, देखो डिस्ग्राफिया, डिसलेक्सिया, डिस्कैलकुलिया, तो यहाँ पर पूछा गया आपसे डिस्ग्राफिया, डिस्ग्राफिया वर्तते। साथियों आंसर रहेगा आपका लिखित भाषायाः बोध, बोधे भाषागत्य न्यूनतः, यानी कि जो लिखने में प्रॉब्लम आती है ना वो आती है डिस्ग्राफिया में। सिंपल प्रश्न था, अच्छे से कर दिया आप लोगों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका संस्कृत भाषाएँ शिक्षणे प्रथम भाषा कौशलम अस्ति। चलिए 83 नंबर आपका संस्कृत भाषाएं शिक्षणे प्रथम, प्रथम भाषा कौशलम अस्ति। भाषा जो दोस्तों भाषा, संस्कृत भाषा का प्रथम, जो प्रथम कौशल है वो क्या होता है? जैसे आप लोगों ने देखा होगा चार कौशल होते हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। हिंदी में भी यही होते हैं। तो सुनना होता है आपका श्रवण, ठीक है। तो तीसरा ऑप्शन लगाएंगे क्या नहीं लगाएंगे? जी हाँ, तीसरा ऑप्शन लगाएंगे। फटाक से आपका आंसर हो गया। अगर वीडियो पसंद आ रही हो लाइक जरूर करना, फटाक से लाइक कर देना, शेयर कर देना, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका रहेगा कि प्रारंभिक करस्ते कस्तरे कुत्र बलम भवते। ठीक, ये भी क्वेश्चन बेहतरीन है आपका 84 नंबर। यानी कि दोस्तों जो प्रारंभिक स्तर की हम लोग बात कर रहे हैं तो इसमें भी दोस्तों आपका क्या होगा, क्या होगा भाई, श्रवण होगा। ये भी पहले वाले क्वेश्चन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका पाठोपरांत, पाठोपरांत मूल्यांकनम अस्ति। पाठ के उपरांत यानी कि पाठ के बाद, पाठ को पढ़ने के बाद उसका मूल्यांकन होता है, ठीक है। तो आंसर रहेगा आपका पाठस्य पाठनाम अनंतरम, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन रहेगा आपका। अगला क्वेश्चन क्या है साथियों, बहुत बढ़िया, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए फटाक से, ठीक। पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। समुचित है भाषा कौशल क्रम है मान्यते। दोस्तों भाषा के कौशल का जो समुचित आ, वो रहेगा ना, यानी कि जो किस तरह से आते हैं आपके सुबोपल्ली, मैंने आप लोगों को कई बार बताया है, इस क्वेश्चन में भी आपका आ चुका है, तो इसमें भी आप लोग यही कर सकते हो ना, डी नंबर श्रवण भाषण, श्रवणम भाषणम पठनम लेखनम, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अच्छा ये वाला क्वेश्चन मैंने कल कराया था आप लोगों को, ठीक है, कल की वीडियो में।
अगला क्वेश्चन रहेगा आपका, भाषाधिग्रहण समये धारा प्रवाहिता नाम है। कल मैंने कराया था आपको ये। यदि भाषा का ग्रहण विद्यार्थी कर रहा है, यानी कि भाषा को ग्रहण अगर विद्यार्थी कर रहा है तो उस समय भाषा पर क्या होना चाहिए? सहजताया संभाषणाम पठनम लेखनम च, यानी कि दोस्तों उसकी रुचि जो है ना, बोलने का कौशल हो, पढ़ने का, लिखने का, इसमें अभिरुचि बच्चे की होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, निम्नलिखित में से श्रव्य अधिगम सामग्री कौन सी है? श्रव्य अधिगम सामग्री, फटाक से आंसर लगाएंगे हम लोग 88 का टेप रिकॉर्डर, ठीक है, टेप रिकॉर्डर रहेगा। देखिएगा टेलीविजन और सिनेमा दोनों दोस्तों दोस्तों क्या है, श्रव्य हैं, सिनेमा और टेलीविजन, ठीक है। लेकिन आपका टेप रिकॉर्डर जो है, tape recorder guys, tape recorder केवल श्रव्य यानी कि जिसको हम लोग सुन सकते हैं वो रहेगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हम लोग करेंगे, क्वेश्चन नंबर आपका 89, भाषा शिक्षण की अभिनव विधि कौन सी होगी? बेहतरीन क्वेश्चन सिलेक्शन, आंसर रहेगा आपका भाषा प्रयोगशाला। और लास्ट क्वेश्चन तो मैं आप लोगों से पूछता ही हूँ, इसका आंसर देना है आपको कमेंट सेक्शन में कि सारक सार कथनम एकम, इसका आंसर कमेंट सेक्शन में आप लोग लिख लीजिएगा 90 नंबर का फटाक से। वीडियो पसंद आई हो लाइक करना, शेयर करना। Thank you so much guys, bye bye, take care.